का स्वागत है और आज हमारे सामने TVS Antork 125 XT यह TVS Racing का प्रोड़क्ट है मतलब TVS अपनी रेसिंग में जो प्रोड़क्ट अपने यूज करती है उनके अंदर ही आता है Antork यह Antork का सबसे महंगा सबसे प्रीमियम मोडल है जो हमारे सामने खड़ा है अगर TVS के किसी भी स्कूटर की बात करते हैं किसी भी स्कूटी की बात करते हैं पैट्रोल इंजन में तो यह सबसे महंगा प्रोड़क्ट आता है इनका यह नियोन कलर में है काफी ज़्यादा फंकी लगता है बहुत ज़्यादा स्पॉर्टी है इसके अंदर बहुत ऐसी नई ने टेक्नोलोजी और फीचर यूज हुए है जो पहली बार किसी स्कूटी के अंदर यूज हुए है अभी तक और बाकी इस वीडियो में आगे जाने से पहले आप यह देख लीजे आज की इस वीडियो में हमारी हेल्प की है कार्थी के टीवियस ने सेक्टर 49 में रिसेंटली इनका शोरूम ओपन हुआ यह नोयडा का वन ओफ लार्जेस टीवियस का शोरूम इसको बहुल सकते हैं अगर आप लोग भी नोयडा के असपास रहते हैं नोयडा में रहते हैं टीवियस का कोई भी नए स्कूटर यह बाइक प्लान कर रहे हैं तो आप इस शोरूम को विजिट कर सकते हैं काफी सारे ओफर्स यहां पर चल रहे हैं हाँ तो जैसे मैंने कहा यह टीवियस का आने वाला सबसे महंगा स्कूटर है टीवियस एंटोर्क 125 XT XT मतलब extra technology smart connect जैसे feature इसमें देखने का मिल जाते हैं यह स्टीवियस एक Indian company है बहुत ही reputed company है मतलब 48 यह पुराना इनका भी तियास है इसमें काफी जादा help किया है जैसे कि इंडिया को boost करने में टूवियर्स का बहुत बड़ा हात रहा है चलो बात करते हैं इस टीवियस N25 एंटोक की इसमें काफी सारी आपको funky and sporty चीज़ देखने को मिलती है जैसे इसमें जो skins यूज हुई है इसमें जो graphics है इसका जो design language है प्लस जिन लोगों के लिए टीवियस ने इसको बनाया है उन लोगों को यह मतलब बहुत पसंद आई है मतलब मैंने काफी सारे मतलब ऐसे लोगों से भी बात की जिनके आपास टीवियस एंटोक अल्रेड़ी है 125 वाला मोडल के आपास अल्रेड़ी है तो उनको as such कोई भी कमी इसमें फीली हुई है जो उनको power चाहिए थी वो power इसने deliver की है जो उनको performance चाहिए थी वो performance उनको मिली है बट कहीं न कहीं थोड़ा सा मतलब यह रहता है लोगों कि थोड़े से उसके suspension है वो काफी stiff है stiff होने का reason भी है कि एक sports मतलब category की यह वो है तो यह भी मतलब बहुत जाता स्पोर्टी इसको बना रही है एंटॉक एंटॉक TVS का मतलब उसी segment में आने वाला है जिसमें TVS मतलब TVS race जो होती है तो उसमें जो product अपने यूज करता है अपनी bike वगरा जैसे कि Apache RR वगरा यूज करता है 9.38 HP and 10.5 mm of torque and plus इसमें जो आपको suspension देखने को मिलते हैं तो पीछे वाला suspension भी इसका red दिया हुए जो इसको और sporty इसको दिखा रहा है rare जो suspension इसका ये toggle link, gas filler, hydraulic dampers है इसमें ठीक है and plus बाकी sporty तो ये actual में बहुत ज़्यादा आप देख सकते हैं पीछे इसमें जो T का जो शीप बनाया हुआ हुआ है जो इसमें जो TVS का logo है इसको इंटरिगेट किया हुआ है काफी ज़्यादा transformer जैसी feel देता है तो देखने में त काफी अच्छी लगती है एवन अगर रोड पे जब लोग इसको निकलते हैं तो उनको भी मतलब काफी अच्छा लगता है and plus लोग देखते भी है इस तरह की किसमें इसकी की आती है कोई जैसा remote remote नहीं है कि मतलब जादा technology है तो remote वाली की देंगे तो ऐसा तो कुछ नहीं है बाकी इसके अंदर जो features आते हैं उनके बारे में आप धीरे धीरे बात करना start करते है और दूसरे यहां से off on lock कर सकते हैं तो यहां पे इसके cluster में हमको दो screen देखने को मिलती है जो normal and torque आती है उसके अंदर सिर्फ एक ही आपको digital cluster देखने को मिलता है इसमें आपे दो दो है प प्लस इसमें आपको बाकी चीज़े भी मिल जाती है जैसे कि आपको उसमें navigation हो गया आपका कर कोई भी problem है स्कूटी के अंदर तो वो सब चीज़े भी इसके notification पहा जाती है इस तरगे कि इसमें पीछे आपको यह LED lights मिलती है जो मतलब कि daytime running lights जो होती है प्लस इस तरगे का का काफी exhaust आता है देखने में काफी अच्छा लगता है यह ठीक है एंड यहां पर यह tires है इसमें जो rims यूज हुए है इसमें जो यह भी काफी जाता है sporty है अगर tire sections की ही बात करें तो पीछे वाला tire आगे वाले tires है थोड़ा सा मोटा है अगर मैं आपको इसके sections बता देता हू प्लस screen पर भी आप देख सकते हैं तो rear में जो tire इसमें आता है वो आता है हमारा 110 by 18 12 inch मतलब 12 inch का इसमें पीछे tire आता है 110 उसकी width है यहां पर भी आप इसमें देख सकते हैं काफी funky चीज़े यूज हुए है जैसे कि यहां पर ही जो air cooler है इसका तो इसमें भी green color का neon color का फैन लगाया हुआ है तो देखने में काफी चीज़े लगती है प्रास नीचे से भी अच्छी खासी body covering इहां पर है और इसमें जो ground clearance आपको मिलता है वो भी लगवग लगवग 155 mm का इसमें ground clearance मिलता है अगर बाकी other dimensions देखते हैं इसके 1861 की इसकी length है 710 mm इसकी width है और वहीं पर 11 1164 mm इसकी height है sitting position या फिर sitting position से लेकी नीचे तक height है तो यह सारी चीज़े इसके अंदर आती है ठीक है और बाकी इसमें जितना भी material यूज हुआ है काफी मतलब इसकी sitting भी काफी अच्छी है बाकी आप सामलेजिस का look देख सकते हैं इसमें आगे आपको मतलब यह DRLs भी मिलत के लिए अब यहां पर इसके instrument cluster की तरफ फिर से आ जाते हैं वहां पर देख लेते हैं को क्या क्या चीज़े मिलती है तो यह dual screens हो गई यहां पर बाकी अपने low beam high beam के button हो गई यहां पर हमारे indicators के लिए हो गई है यहां बालब आता है इसमें indicator में ठीक है और बाकी LED सिर्फ उस बैटरी कितने चार्ज है क्या आपने मतलब की best lap किया लिए तक कितनी range रही थी कितना कितना आपने इसको इको में चलाया कितना इसमें पावर मोड यूज किया इसका सो वो सारे features आपको यहां पर देखने को मिलते हैं प्लस time वगरा सारी चीज़ यह दिखाता है कि fuel कितना है और इसमें और भी बहुत सारी notifications आपको देखने को मिलते हैं जिसे कोई delivery boy है अगर वो इसको लेना चाहे तो उसको मतलब इसमें अपने मतलब की phone से connect करके तो phone में जो उसके जो applications होती है delivery partner की पर इसमेट हो गया तो उनका भी इसमें शो करता रहेगा कि आपने कितने order deliver कर दिये कितना आपने time लगाया है वो सारी चीज़ इसमें आ जाती है इसके अलाव अगर बात करते हैं स्कूटी के अंदर आप तो यह front से इसका look देखिए काफी ज़्यादा अच्छी लग रही है यह बागे इसके मैं एक बार आपको ना इसके headlamps ज़रा के दिखा देता हूं कैसा throw है इनका किस तरीके से जलते हैं ठीक है मतलब high beam and low beam किस तरी कहां से आप देख सकते हैं LED lights इसमें देखने को मिलती है headlamps देखने को मिलते हैं काफी ज़्यादा तेज थ्रो है इनका मतलब काफी देखने में अच्छे लग रहे हैं मतलब काफी डिफ्रेंट साही लग रहा है मतलब कुछ ना कुछ मतलब face कहीं नहीं मुझे तो उल्लू and high दोनों एक साथ सो इस तरीके से यह जल रहा है तो मतलब बहुत ही अच्छा लग रहा है मतलब के बारे में बताता हूं आपको आगे थोड़ा सा इसके टीविएस के बारे में आपको बता रहे था हूं मैं टीविएस एक्च्वल में मतलब क्यूं वो इस टाइप की स्कू बना रहे हैं जैसे कि एक्टिवा हो गया या फिर होंड़ा उनके नॉर्मल अपने मतलब की होंड़ा के एक्टिवा बगरा बाकी स्कूटी नॉर्मल ही आती है तो टीविएस मतलब हमेशा कुछ न कुछ नया करता आया है अपने स्कूटी के साथ या मतलब हमेशा अपने से टूविलर के सेग्मेंट में in terms of revenue वहीं पर ये हर साल 30 लाग से जादा units अपनी सेल करते हैं and 40 लाग से जादा product मतलब units बनाने की इनकी capacity है यहाँ पर इसमें break में मतलब आप इसको hold करने के लिए लगा सकते हैं तो इची चीज है प्लस second largest two-wheeler exporter है TVS इंडिया का मतलब 60 से जादा countries में अपनी products export भी करते हैं तो मतलब TVS आलसो मतलब की पहली ऐसी Indian two-wheeler company रही थी जो कि Dakar Rally जिसमें मतलब भी recently Gagan Chaudhary हमारे यहां से गई थे इंडिया से आपने आईगर से वीडियो देखियों कि नहीं देखिते हैं आप जाके देख सकते हैं उनकी वीडियो तो Dakar Rally में भी उन्होंने सबसे पहले TVS ने अपने products को उता रहा था उस Rally में तो इसके अंदर यह total 20 liter का इसमें आपको boot space आ जाता है ठीक है इसमें आप अपना एक helmet रख सकते हैं ज्यादा तो नहीं आएगा प्लस इसके अंदर कुछ और वी चीज़े आपको देखने को मिल जाती है जैसे OBT scanner आपको इसमें देखने को मिल जाता है जो कि अगर स्कूटी के अंदर कोई चोटा मोड़ा technical fault होता है तो वो चीज़े रिटेक्ट कर लेता है इसली फिर वो इसमें इसमें आपको मोबाइल चार्ज करने के लिए सोकेट भी यहाँ पर मिल जाता है बट उसके लिए आपके engine ओन होना चाहिए तो अपने बूट के अंदर रखके अपने मोबाइल भी चार्ज कर सकते है सो यह सब बेसिक चीज़े हैं स्कूटी के बारे में वही पर अगर इसके आगे बात करते हैं किस टैप किसकी build quality आती है तो यह जो स्कूटर है यह जो एंटॉक XT 125 है तो यह पकड़ने में देखने में चीज़े मतलब काफ़ी tough है बोड़ी भी काफ़ी tough feel होती है जो फाइबर यूज हुआ है नीचे मतलब इसमें काफ़ी अच्छी चीज़े यूज हुई है यहाँ पर मैट हो गया नीचे यहाँ पर यह carbon fiber finish है जहाँ पर यह TVS racing की badging हमको देखने को मिलती है प्लस बाकी जो buttons हो गए बाकी जो screens हो गए यह सब चीज़े मतलब अच्छी fit and finish काफ़ी एक rider को यह सारी चीज़े काफ़ी ज्यादा confidence देती है जैसे कि इसमें connect car मतलब जैसी feature आते हैं अपने phone से connect कर सकते हो तो काफी एच्छी technologies के अंदर डाली है मतलब काफी ज्यादा अप market है यह अगर देखा जाए तो हर angle से हर design language power language and plus जो इसका characteristics है वो सारी चीज़े तो जो जो ऐसे youngster से ऐसे लोग हैं मतलब जिनको bike ज़्यादा पसंद नहीं है बट फिर भी उनको कोई ऐसे two-wheeler चाहिए जो sporty हो तो वो इसको easily ले सकते हैं ठीक है बाकि इसके अंदर को basic feature basic चारी चीज़े भी आती है जैसे कि hooks वगएर हो गई है अपना चोटा मोटा समान रखने के लिए यहाँ पर काफी सारा मतलब ठीक ठाक आपको foot area मिल जाता है तो बहुत ज्यादा भी नहीं है मतलब इस compared to Jupiter and TVS तो उतना नहीं है बट ठीक है बाकि आपको यहाँ पर भी hook मिल जाता है I guess यह 3kg का आपको hook मिल जाता है तो जहाँ पर आपना समान मतलब रख सकते हैं यहाँ पर लटका तो as such इसके अंदर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो missing है जो कि एक scooty के अंदर होनी चाहिए और वो इसमें नहीं है वो सारी के अंदर TBS वही company जिसने सबसे पहले अपनी bikes के अंदर अपनी two wheeler के अंदर ABS डाला था तो हर चीज में आगे रहते हैं मतलब कोईश करते हैं वह अगे रहे हैं जैसे कि आप यहाँ पर भी देख सकते हैं यहाँ पर यह जो footsteps हैं यहाँ पर भी कितना sporty यहाँ चीज़े यू गुलेट खुल जाएगा सेम जगा पर की लगा कि अगर आप रैट टर्न करोगे तो इसका आपको बूट एकसेस कर सकते हो तो यह है टीवियस एंटोर्क 125 XT एडिशन नियोन कलर में जो सबसे प्रीमियम है इनका अगर इसकी प्राइजिंग देगे तो 1,05,000 रुबी एक श चल अगी और थैंक यू फर वोचिंग इस वीडियो